हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग करने जा रहे हैं fourth lecture capital gain revision with question answer. ये क्वेश्चन आंसर CA इंस्टीट्यूट के स्टडी मैट से लिया हमने और ये CA इंटरमीडिएट नवंबर 2022 के स्टूडेंट के लिए मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है। बाकी स्टूडेंट भी इसे रिवीजन के पर्पज से देख सकते हैं। हमने कर लिया था, अ, इलस्ट्रेशन, एग्जाम्पल और क्वेश्चन आंसर हम कर रहे थे, तीन क्वेश्चन कर चुके थे। आज हम ये कंप्लीट कर लेंगे सीरीज। क्वेश्चन नंबर चार, पाँच, छः और सात ये हम आज कवर करेंगे। ये चारों क्वेश्चन बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, अच्छी चीज आपको सीखने को मिलेगी। क्वेश्चन नंबर चार, इंडिविजुअल है मिस्टर ए, एक बिजनेस करते हैं, इनके पास इनका जो स्टॉक है और मशीन है वो एक्सीडेंटल फायर में डिस्ट्रॉय हो गया। स्टॉक और मशीन, अगर हम मशीन को देखें तो एक्सीडेंटल फायर में डिस्ट्रॉय होने पर अगर इंश्योरेंस कंपनसेशन मिलता है तो सेक्शन 45(1A अप्लाई हो जाएगा, और अगर स्टॉक के डिस्ट्रॉय होने पर इंश्योरेंस कंपनसेशन मिलता है तो इसके लिए कोई प्रॉपर सेक्शन नहीं दिया गया है, ये जनरली पीजीबीपी में टैक्स हो जाता है। ठीक है, आगे देखते हैं। स्टॉक की वैल्यू 650 थी, स्टॉक की वैल्यू 650 थी। अब इंश्योरेंस कंपनी ने कितना दिया अभी पता नहीं। ठीक है, certain portion of machine, machine का कुछ हिस्सा सेल्फ हो सकता था, बचाया जा सकता था। अब देखते हैं कि कुछ हिस्से का क्या हुआ आगे। ओपनिंग बैलेंस यानी ओपनिंग डब्ल्यूडीवी उस ब्लॉक की है, लास्ट ईयर के डेप्रिसिएशन को चार्ज करने के बाद दस लाख अस्सी हजार, तो करंट ईयर का ओपनिंग डब्ल्यूडीवी दस लाख अस्सी हजार है। During the process of safeguarding machine and in the fire fighting operation mister A lost his gold chain और डायमंड रिंग। तो उस एक्सीडेंट में इनके दो चीजों का और नुकसान हो गया, गोल्ड चेन और डायमंड रिंग। अब इसके बारे में आगे देखते हैं, दोनों ही कैपिटल एसेट है, ज्वेलरी है, कैपिटल एसेट है दोनों ही। Which he had purchased in April 2004 for rupees one lakh twenty thousand, market value one lakh eighty thousand, uh, जिस दिन आग लगी उस दिन की है। यहां पर रेलिवेंट इंफॉर्मेशन दिया हुआ है कि मिस्टर ए को इंश्योरेंस कंपनी ने क्या दिया। मिस्टर ए को इंश्योरेंस कंपनी ने चार लाख अस्सी हजार रुपए दिए, चार लाख अस्सी हजार रुपए दिए, ये दिए हैं स्टॉक के लिए। अब आप यहां पर स्टॉक की PGBP income one to one relation पे मत निकालना। स्टॉक की पीजीबीपी अगर वो कहते हैं कि स्टॉक की पीजीबीपी निकालो सेपरेटली तब तो निकाला जा सकता है, अदरवाइज ये सिर्फ हम दिखाएंगे पी एंड एल अकाउंट के क्रेडिट साइड में, ये इनकम के रूप में कवर्ड हो जाएगा।
Towards damage of machine 6 lakh रुपए मिले हैं और गोल्ड चेन और डायमंड रिंग के लिए 1,80,000 मिला है। You are required to briefing comment, आपको सिर्फ कमेंट करना है। तो ये थ्योरेटिकल क्वेश्चन एक तरीके से है, इसमें न्यूमेरिकली कुछ नहीं करना, आपको सिर्फ कमेंट करना है टैक्स ट्रीटमेंट के बारे में। तो पहला जो मिला है उसका टैक्स ट्रीटमेंट आप पीजीबीपी में लेकर जाओगे, आप बताओगे कि ये पीजीबीपी में टैक्सेबल होगा और इसे हम पीजीबीपी की इनकम मानेंगे। हालांकि अगर हमें वन टू वन निकालना होता तो हम उसकी कॉस्ट माइनस करके उसका लॉस या प्रॉफिट निकाल सकते थे। दूसरा मशीन, मशीन इनके पास कुछ मशीन है ब्लॉक में, उसकी ओपनिंग डब्ल्यूडीवी दी हुई है 10,80,000। अब ये मशीन डिस्ट्रॉय हो गई, ठीक है, मशीन डिस्ट्रॉय हो गई और इंश्योरेंस का पैसा मिला। अगर हम ब्लॉक ऑफ एसेट्स देखें तो add actual cost of asset acquire करते हैं हम, जो कि कुछ भी नहीं है इस साल, माइनस करते हैं मनी पेबल, जिसमें हम इंश्योरेंस के पैसे मनी पेबल में दिखा सकते हैं, ठीक है। अब यहां हमारे पास डब्ल्यूडीवी डेप्रिसिएशन के लिए क्या आएगा वो देखने वाली बात है। देखिए क्वेश्चन में ये नहीं पता चल रहा है कि उस मशीन जो डैमेज मशीन है जिसको बचाया जा सकता था, उस मशीन को, अ, इंश्योरेंस कंपनी ने ले लिया और उसके पैसे दिए, या मशीन वहीं छोड़ दी और ये पैसे दिए। दोनों केस पॉसिबल है। अगर मशीन इंश्योरेंस कंपनी ने वहीं छोड़ दी और ये 6 लाख रुपए दिए, तो इसका मतलब ब्लॉक अभी भी एग्जिस्ट कर रहा है। अगर सारी मशीन जो जली हुई थी, डिस्ट्रॉयड थी, उसको बचाया जा सकता था, थोड़ा बहुत उसके पोर्शन को, मशीन के पोर्शन को बचाया जा सकता था। अगर वो मशीन इंश्योरेंस कंपनी ने, अ, मिस्टर ए के पास ही छोड़ दी, तब तो इस ब्लॉक में अभी भी एसेट है। फिर यहां 4,80,000 रुपए आएगा और उस पर डेप्रिसिएशन भी आएगा और कैपिटल गेन का कोई प्रश्न नहीं उठेगा। क्लियर है? लेकिन अगर हम ये अजम्पशन लें कि इंश्योरेंस कंपनी ने वो डैमेज मशीन ले ली होगी, जिसके ज्यादा चांसेस हैं, क्योंकि इंश्योरेंस कंपनी आपको मुआवजा जिस चीज का दे रही है वो चीज इंश्योरेंस कंपनी टेक ओवर कर लेगी। तो इंश्योरेंस कंपनी ने अगर वो मशीन ले ली तो फिर ब्लॉक में कोई मशीन नहीं है। अगर ऐसी केस, अ, ऐसी परिस्थिति में हम इसकी डब्ल्यूडीवी देखेंगे तो वो जीरो आनी चाहिए, ब्लॉक जीरो हो गया, ब्लॉक खत्म हो गया। और यहां पर एसटीसीजी अंडर सेक्शन 50 ब्रैकेट 2 आना चाहिए, जो कि लॉस बनेगा 4,80,000 का लॉस बनेगा। ठीक है, तो दोनों अजम्पशन से आप आंसर कर सकते हो। नेक्स्ट है हमारे पास गोल्ड चेन और diamond ring. Gold chain diamond ring capital asset है, यहां पर सेक्शन 45 वन ए अप्लाई आप कर सकते हैं। और इंश्योरेंस से जो पैसा मिला 1,80,000, उसे सेल कंसिडरेशन लेते हुए जो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन है 1,20,000 2004 में, उसे इंडेक्स करते हुए आप एलटीसीजी निकाल सकते हो। इंडेक्सेशन वगैरह नहीं करना, इन्फ्लेशन नहीं दिया हुआ है, वर्किंग नहीं करनी, सिर्फ आपको ब्रीफिंग करनी है टैक्स ट्रीटमेंट।
टैक्स ट्रीटमेंट में यहाँ आपको यह बताना है कि हालांकि ये पर्सनल है, लेकिन since it is jewellery then it becomes capital asset under section 2 clause 14, और कैपिटल गेन निकलेगा सेक्शन 45 1 ए को साथ में रीड करते हुए। अब आप आंसर देख लीजिएगा, मतलब आंसर तो आपको पहले एक बार सोचना चाहिए, जैसा मैं बोलता रहता हूं। नेक्स्ट क्वेश्चन फिर से आप ट्राई कीजिए, एक बारी आप ट्राई कीजिएगा जरूर, उसके बाद ही इस वीडियो को देखिए। मिस्टर सार्थक, अगले पेज में कंटिन्यूटी में है तो आप अपने पीडीएफ से देख लीजिएगा। Mister Sarthak entered into agreement with mister Jay Kumar to sell his residential house located at Kanpur. Agreement इस तारीख को हुआ है एक करोड़ पचास लाख का। सेल कंसिडरेशन में 20% आपको प्रेस्क्राइब्ड बैंक मोड में दिया जा रहा है अग्रीमेंट की डेट को। तो ये इस बात से आपको अंदाजा लग गया होगा कि अगर इस क्वेश्चन में एसडीवी का जिक्र है और एसडीवी से हमें कंपेयर करना पड़ रहा है, सेक्शन 50 सी लगाना पड़ रहा है, तो हमें एसडीवी कब की देखनी है, ऑन डेट ऑफ अग्रीमेंट देखनी है, बिकॉज इन्होंने प्रेस्क्राइब्ड बैंक मोड में पैसे रिसीव किए हैं डेट ऑफ अग्रीमेंट ऑन और बिफोर। 60% पोजेशन पे मिलेगा और बैलेंस आपको टाइटल जब ट्रांसफर होगा रजिस्ट्रेशन तब मिलेगा। अब इसमें एक चीज और आपको समझा देता हूं मैं रिवीजन के तौर पे। अगर कोई प्रॉपर्टी बिकती है तो उसके हम डेट ऑफ ट्रांसफर क्या लेते हैं, यानी डेट ऑफ ट्रांसफर क्या लिया जाता है, जिस दिन हमारा अग्रीमेंट होता है क्या वो दिन लिया जाता है? नहीं, अग्रीमेंट होने के बाद पार्ट परफॉर्मेंस जब कंप्लीट हो जाता है, यानी कि आपने पैसे दिए हों और आपको पोजेशन मिल गया हो, पोजेशन की डेट को हम कॉस्ट डेट ऑफ ट्रांसफर मानते हैं। तो यहां पर पोजेशन की जो डेट होगी उसे आपको डेट ऑफ ट्रांसफर मान के कैप गेन वर्कआउट करना है, रजिस्ट्रेशन मैटर नहीं करता, क्योंकि रजिस्ट्रेशन कई बार होता भी नहीं, प्रॉपर्टी का बिना रजिस्ट्रेशन के भी ट्रांसफर हो जाता है पावर ऑफ अटर्नी के आधार पर। तो रजिस्ट्रेशन डेट मैटर नहीं करता, डेट ऑफ ट्रांसफर माना जाता है जब पोजेशन आपने ले लिया पैसे देकर। जय कुमार जिसने, अ, जय कुमार जिसने खरीदा है, ठीक है ना, उनको दे दिया गया पोजेशन 15/12/2021 को, 15/12/2021 को पोजेशन दे दिया गया, ये डेट ऑफ ट्रांसफर माना जाता है। रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हुआ है 2022 जनवरी में और इसने सेल के पैसे दिए हैं इस प्रकार से, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। सार्थक ने फर्दर एक रेजिडेंशियल हाउस अक्वायर किया है कानपुर में, तो ये सॉरी ये पुरानी डिटेल है। Sarthak had acquired residential house जिसको बेचा गया है 2001 में 30 लाख रुपए का, तो ये कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन बन जाएगा, इंडेक्स करना पड़ेगा। After recovering the sales proceed He purchased two residential house property Kanpur में 20 लाख, दिल्ली में 35 लाख, और ये विद इन टाइम है, यानी रिटर्न फाइल करने से पहले ही हो गया है, तो सीजीडीएस का कोई मतलब नहीं बनता। सेक्शन 54 की बात अगर करेंगे आप रिवीजन के तौर पे लें तो सेक्शन 54 में आप एक से ज्यादा प्रॉपर्टी परचेज नहीं कर सकते, लेकिन उसके लिए एक्सेप्शन के तौर पर है कि लाइफ टाइम आप एक बार ये अपॉर्चुनिटी ऑप्ट कर सकते हो कि आप दो प्रॉपर्टी ले सकते हो, लेकिन एलटीसीजी 2 करोड़ के ऊपर नहीं होना चाहिए। तो देखते हैं यहां पर एलटीसीजी क्या बन के निकल के आता है। ओके, बस अब आपको कैप गेन निकालना है। तो कैप गेन के लिए पहले तो मुझे लेना पड़ेगा सेल्स कंसिडरेशन। कैप गेन के लिए पहले मुझे लेना पड़ेगा sales consideration. Actual sale consideration 1 crore 50 lakh और एसडीवी दिया हुआ है या नहीं, अच्छा सॉरी ये एसडीवी था, एसडीवी था। बताइए एसडीवी हमने डिसाइड किया था कौन सी डेट के लिए को लेंगे, डेट ऑफ अग्रीमेंट, यानी डेट ऑफ अग्रीमेंट क्या होता है, 16/8 को है, 16/8 को, तो ये हमारे लिए एसडीवी रेलिवेंट है। बताइए एक्चुअल सेल कंसिडरेशन है 1 करोड़ 50 लाख और एसडीवी जो हमें कंसीडर करना है वो 1 करोड़ 70 लाख है। एक्चुअल का 110% पहले मैं निकाल के देख लूं, 1 करोड़ 65 लाख, उससे ज्यादा एसडीवी है तो एसडीवी बन जाएगा सेल्स कंसिडरेशन 1 करोड़ 70 लाख। 30 लाख रुपए को आप इंडेक्स करोगे। इंडेक्स करने के लिए हमें 2001 में जाना पड़ेगा, 2001 तो एक तो हमारा 2001 तो 100 ही है, तो इसमें कोई टेंशन की बात नहीं है, और करंट ईयर 117 आपको याद होगा, तो इस प्रकार से आप इंडेक्सेशन कर देंगे, कोई कॉस्ट ऑफ ट्रांसफर नहीं है, कोई कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट नहीं है, तो ये आपका एलटीसीजी जनरेट हो जाएगा। 30 लाख 103, ठीक है, माइनस 93, कुछ और आ गया क्या, 30 लाख का, अच्छा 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 ठीक है ठीक है, 30 लाख डिवाइडेड बाई 100 माइनस, ये आ रहा है चौहत्तर, सेवेंटी फोर लाख नाइन्टी थाउजेंड। अब आप 54 की एग्जम्पशन दे दीजिए, 20 लाख और 35 लाख, दो प्रॉपर्टी खरीदी है, 2 करोड़ के ऊपर एलटीसीजी नहीं है, तो आप दो प्रॉपर्टी की एग्जम्पशन लाइफ में एक बार ले सकते हैं। यहाँ पर वो लेंगे क्योंकि पहले कभी इन्होंने नहीं लिया है, क्वेश्चन में ऐसी बात नहीं दी गई है। तो पचास, पैंतीस और बीस, पचपन लाख रुपए की एग्जम्पशन आप ले लीजिए।
उन्नीस लाख नब्बे हजार आपका टैक्सेबल एलटीसीजी आ जाएगा। उन्नीस लाख नब्बे हजार आपका टैक्सेबल एलटीसीजी आ जाएगा। इस क्वेश्चन में और किसी बात का कोई जिक्र नहीं है, हमारा काम पूरा हुआ। ठीक है जी, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। सिक्स्थ, सिक्स्थ और सेवेंथ क्वेश्चन बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, आप जरूर अच्छे से देखिए और कौन-कौन सा एरिया कवर हो रहा है वो भी देखिए। यहां पर युविका ने एक प्लॉट खरीदा है 80 लाख रुपए का 2004 में। रजिस्ट्रेशन और दूसरे खर्चे 10% है, तो हमारा जो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन बन जाएगा वो 88 लाख बन जाएगा, जब हमें इंडेक्स करना पड़ेगा तब की बात है। इन्होंने रेजिडेंशियल बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट कराई है 100 लाख की 2006-7 में, तो इसे आप कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट के नाम पर ले सकते हैं 100 लाख। दो बार अलग-अलग कैपिटल गेन भी निकाल सकते हैं आप चाहें तो, और आप चाहें तो कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट के नाम पर या कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन के ही नाम पर दो बार अलग-अलग इंडेक्सेशन कर सकते हैं। वैसे ज़्यादा सही तो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन ही होगा क्योंकि दोनों एक्विजिशन का ही है। कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन दो अलग-अलग टाइम पीरियड में है, तो दो अलग-अलग टाइम पीरियड में होने के वजह से जब आप इंडेक्सेशन करेंगे तो इनको सेपरेट सेपरेट इंडेक्सेशन करेंगे। अगर ऐसा केस बनता कि जमीन लॉन्ग टर्म दिख रहा है आपको और बिल्डिंग अभी अभी बनाकर बेची है, शॉर्ट टर्म दिख रहा होता, फिर हम सेल कंसिडरेशन को बाइफर्केट करके दो अलग-अलग कैपिटल गेन लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म निकालते, लेकिन ऐसा नहीं है। आगे बढ़ते हैं। इन्होंने अग्रीमेंट किया है इस मकान को बेचने का मिस्टर जौहर के साथ, रिलेटिव नहीं है, ठीक है। 2015 में, 2015 में किया agreement. Sale consideration was fixed rupees 700 lakhs. Mrs. Yuvika received 20 lakh as advance in cash executing agreement. However, due to failure on part of Mr. Johar, इन्होंने सेल एग्जीक्यूट नहीं कर पाए, ये मटेरियलाइज नहीं कर पाए कॉन्ट्रैक्ट, और ये एडवांस मनी फॉरफिट कर लिया है युविका ने। तो अब हमारे पास एक नया कंसेप्ट आ गया, एडवांस मनी फॉरफीचर का क्या करते हैं। रिवाइज करा रहा हूं, 1 अप्रैल 2014 से पहले अगर एडवांस मनी फॉरफिट हुआ है, 1 अप्रैल 2014 से पहले अगर एडवांस मनी फॉरफिट हुआ है तो उस प्रॉपर्टी के कैपिटल गेन निकालने में कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन को वो एडवांस मनी रिड्यूस कर देगा। और अगर 1 अप्रैल 2014 या उसके बाद एडवांस मनी फॉरफिट हुआ है, जैसा कि इस क्वेश्चन में है, तो वो उस वर्ष जिस वर्ष फॉरफिट हुआ है उस वर्ष की आईएफओएस की इनकम मानी जाएगी। सेक्शन छप्पन दो, सेक्शन 56 ब्रैकेट 2 ब्रैकेट 9।
ये माना जाएगा आई एफ ओ एस की इनकम। तो ये आई एफ ओ एस में जाएगा, आई एफ ओ एस में जाएगा 20 लाख रुपए, और वो भी असेसमेंट ईयर कौन सा होगा, इन्होंने एडवांस मनी फॉरफिट किया है 15-16 में, तो 16-17 असेसमेंट ईयर में ये टैक्सेबल होगा। हमारे ईयर में इसे ऐड करके टोटल इनकम दिखाने की जरूरत नहीं है, इस बात का ध्यान रखिएगा। हमारे ईयर में इसको टोटल इनकम इसको मत दिखाइएगा क्योंकि ये दूसरे ईयर की इनकम है। Mrs Yuvika again entered into an agreement 2021 में एट टेन लैक्स, 80 लाख इन्होंने एडवांस मनी आरटीजीएस से लिया है। आरटीजीएस ये प्रेस्क्राइब्ड बैंक मोड हो गया, इसका मतलब अगर मुझे कल को स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू लेनी पड़ेगी तो मैं इसी डेट की लूंगा, इसी डेट की स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू लूंगा, ठीक है। स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू अग्रीमेंट की डेट की है 890, यही हमारे लिए मैटर करेगा। सेल एग्जीक्यूट हो गया और रजिस्ट्रेशन भी हो गया, अग्रीमेंट हो गया, however stamp duty value revised होकर 900 बन गया जब वो रजिस्ट्रेशन हुआ है, तो ये हमारे काम का नहीं है। 1% ब्रोकरेज उन्होंने पे किया है सेल के ऊपर। कंसिक्वेंट टू सेल इन्होंने इन्वेस्टमेंट किया है, दो प्रॉपर्टी खरीदी है 130 और 50, 180 लाख की, तो ये भी दोनों प्रॉपर्टी को एक साथ एग्जम्पशन में 54 में ले सकते हैं अगर 2 करोड़ से ज्यादा एलटीसीजी नहीं है। फिर एक प्रॉपर्टी खरीदी है उत्तराखंड में 180 का, तो बताइए तीन प्रॉपर्टी खरीदी है, अगर मुझे इन तीन में दो चुनना पड़े तो मैं ये दो हाईएस्ट वाला चुनूंगा, क्योंकि मैं अगर ये दो चुनता हूं तो 2 करोड़ के नीचे है, मैं दो हाईएस्ट चुनूंगा, 2 करोड़ तक तो एग्जम्पशन ले लूं। एनएचएआई में भी इन्वेस्ट किया है within 6 month from the date of transfer, within 6 month date of transfer से, और, अ, 50 लाख और 40 लाख भी किया है इन्होंने। तो आपको पता है कि आप सेक्शन 54 ईसी में मैक्सिमम 50 लाख की एग्जम्पशन ले सकते हैं। इस क्वेश्चन में आपको दो एग्जम्पशन देनी है अगर ज्यादा कैपिटल गेन है तो, एक तो 54 की एग्जम्पशन जो 2 करोड़ के ऊपर नहीं होनी चाहिए, और ये पचास, 54 ईसी की एग्जम्पशन जो 50 लाख से ऊपर नहीं होनी चाहिए। कंप्यूट टैक्सेबल कैपिटल गेन और कुछ भी नहीं, बस। ठीक है साहब, इंडेक्सेशंस वगैरह की जरूरत पड़ेगी तो वो दिया हुआ है। आइए अब हम सेल कंसिडरेशन पहले देखें। सेल कंसिडरेशन में अगर हम देखेंगे एक्चुअल, तो एक्चुअल है 810 और स्टैम्प ड्यूटी है 890। <clears throat> तो 810 और 890 हमें लेना कौन सा है? पहले मैं 810 का 110% निकालूं, 891 आ रहा है। SDV does not exceed 110% of actual sale consideration. That's why actual sale consideration become the sale consideration. तो हमारा सेल कंसिडरेशन कितना बना? 810 लाख। Okay, minus index cost of acquisition. एक कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन हमने निकाल लिया है 88 लाख, मल्टीप्लाई 317 डिवाइडेड बाई दो हजार चार पांच, 113 और 122 अगला लेना है हमें, 113, ठीक है, 113, दो करोड़ forty six eight six seven two five, ठीक है ना, टू सिक्स, ठीक है। एक और हमें इंडेक्सेशन करना पड़ेगा 100 का, 122 के साथ, 25983607। कॉस्ट ऑफ ट्रांसफर भी हमें 1% लेस करना है एक्चुअल सेल कंसिडरेशन का। अगर मान लीजिए इस क्वेश्चन में हम एसडीवी ले लेते हैं, जैसे 890 एसडीवी है, मान लेते हैं 900 एसडीवी होती है, तो फिर एसडीवी को ही सेल कंसिडरेशन लेते। लेकिन जो हम ब्रोकरेज कैलकुलेट करते हैं वो हम एक्चुअल सेल कंसिडरेशन पे कैलकुलेट करते हैं, इसे कभी मत भूलिए। तो यहाँ फिलहाल कितना हो जाएगा, 810 का 8,10,000, और कैप गेन कितना आ जाएगा, दो करोड़ पचानवे लाख उन्नीस हजार सिक्स सिक्स सेवन माइनस आप फिफ्टी फोर इसी, अ, 54 पहले दे दो एग्जम्पशन, फिर इसी देखेंगे, माइनस कर दोगे आप 54। अब 54 का एक बार रिवीजन फिर से देखें क्वेश्चन में क्या है। 3 मकान परचेज किया था, सिंस यहां पर हमारा कैपिटल गेन 2 करोड़ के ऊपर आ गया, 2 मकान के लिए आप एग्जम्पशन ले सकते हो अगर वो 2 करोड़ के ऊपर एलटीसीजी ना हो। सिंस यहां एलटीसीजी 2 करोड़ के ऊपर आ गया तो हमें ये 2 मकान वाला एग्जम्पशन नहीं मिलेगा। यहां एलटीसीजी 2 करोड़ के ऊपर आ गया, शुरुआत में हमें पता नहीं था तो हमने कंसीडर किया कि हम ले सकते हैं 2 करोड़ तक, लेकिन चूंकि वो 2 करोड़ के ऊपर आ गया एलटीसीजी, इसलिए हम 2 मकान की एग्जम्पशन तो नहीं दे पाएंगे। अब एक मकान हमें देना है, एक ही मकान की एग्जम्पशन ले सकते हैं। एक मकान की एग्जम्पशन जरा देखें, एक मकान इन्होंने खरीदा है 130 और एक 50 और एक 180। अच्छा, ये 180 उत्तराखंड है या यूनाइटेड किंगडम है, यूके है? पूरा लिखना चाहिए था क्वेश्चन, कंफ्यूजन है ना। अगर मैं यूके मतलब उत्तराखंड तो नहीं होगा सर, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, उत्तराखंड को कहीं यूके लिखा हुआ मैंने भी नहीं देखा। यूके यूनाइटेड किंगडम को ही इन शॉर्ट लिखते हैं, तो ये है तो यूनाइटेड किंगडम, अगर उत्तराखंड होता तो उत्तराखंड प्रॉपर लिखते। अगर ये उत्तराखंड होता, एक एग्जांपल समझा रहा हूं, तब मुझे इनमें से बेस्ट चुनने का मौका मिलता, मैं 180 चुनता। दो तो मैं ले नहीं सकता, भाई शुरुआत में तो मेरे पास दो ऑप्शन थे लेने के लिए कि हम ले सकते हैं, लेकिन जब मैंने वर्किंग किया, कैलकुलेट किया, तो एलटीसीजी 2 करोड़ के ऊपर चला गया। जिसका भी एलटीसीजी 2 करोड़ के ऊपर चला जाएगा, आप दो मकान की एग्जम्पशन 54 में नहीं दे सकते। ऐसा नहीं है कि आप 2 करोड़ के ऊपर अगर चला गया तो आप 2 करोड़ तक दे दोगे। अगर एलटीसीजी 2 करोड़ के ऊपर है तो आप एग्जम्पशन 54 में एक ही मकान का दे सकते हो, और दो मकान का भी अगर आप देते हैं तो लाइफ में एक बार ही देना होता है, लेकिन कंडीशन है कि एलटीसीजी आपका 2 करोड़ के ऊपर नहीं होना चाहिए। अब मुझे एक चुनना है, वैसे तो मैं 180 वाला चुनता, लेकिन चूंकि ये उत्तराखंड नहीं यूनाइटेड किंगडम है, यूके है ना, इसलिए मुझे अब इनमें से चुनना पड़ेगा, क्योंकि इंडिया में ही परचेज करना पड़ेगा आपको मकान 54 के लिए। तो इनमें से अगर मैं चुनूंगा तो कौन सा चुनूंगा, 130। तो यहां पर हम दे देंगे 54 की एग्जम्पशन 130 और 54 ईसी की एग्जम्पशन कितनी, 50, 50, वहां भी 50 के ऊपर नहीं हो सकता। अब ये कितना बन गया, ये बन गया ग्यारह पंद्रह, नहीं ये बन गया एक करोड़ पंद्रह लाख उन्नीस हजार छह सौ सड़सठ। ये आपका एलटीसीजी टैक्सेबल बना। तो इसमें भी बहुत कुछ आपको सीखने को मिला। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं, आप आंसर टैली करते रहिएगा। सातवां, ये भी बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, बहुत कुछ इसमें है, फुल फ्लेज्ड क्वेश्चन हो तो ऐसा हो। इसमें है मिस्टर शिवा, जिन्होंने परचेज किया है प्रॉपर्टी 320 का और स्टैम्प ड्यूटी पे किया है 10% 350 के ऊपर। तो इसका मतलब आप कह सकते हैं कि इनकी कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन जो है 359 होगा। लेकिन चूंकि ये 79 का है तो हमें 2001 के फेयर मार्केट वैल्यू से कंपेयर भी करना पड़ेगा, और बड़ा ऑब्वियस है कि कंपेयर करके ग्यारह लाख पचासी हज़ार आ रहा है।
मार्केट वैल्यू, और एसडीवी आ रहा है दस लाख नब्बे, दस लाख सत्तर हजार। अब आपको याद होगा कि 2001 से पहले की प्रॉपर्टी, 2001 से पहले का मैं रिवाइज करा रहा हूं, सुनिएगा। 2001 से पहले अगर आपने 1 अप्रैल 2001 से पहले कोई कैपिटल एसेट अक्वायर किया है तो उसकी एक्चुअल कॉस्ट और market value as on 1/4/2001 whichever is higher will be taken as cost of acquisition. ये बात तो सच है, ये बात तो सच है, यहां तक क्लियर है। लेकिन अगर लैंड बिल्डिंग की बात करें, हम बात किसकी कर रहे हैं, लैंड बिल्डिंग की। अगर हम लैंड बिल्डिंग की बात करेंगे तो लैंड बिल्डिंग में हमारे पास एक नया कंसेप्ट आया था और वो कहता था कि 1 अप्रैल 2001 की फेयर मार्केट वैल्यू से आप कंपेयर जरूर करो, जरूर करो, आपकी एक्चुअल कॉस्ट कितनी है 359, और आप जरूर कंपेयर करो इसके साथ, लेकिन fair market value does not exceed, must not be exceed stamp duty value as on that date if available. अगर स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू 2001 की अवेलेबल है तो आप उसको बियॉन्ड करके एफएमबी नहीं लोगे। अगर कम है तो कम लोगे, लेकिन एसडीवी अगर अवेलेबल है तो मार्केट वैल्यू एसडीवी के ऊपर नहीं जाएगा। और यहां पर एसडीवी है 1070। तो ये एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन नया कंसेप्ट के साथ सीखने को आपको मिला कि यहां पर हम मार्केट वैल्यू के कंपैरिजन के बजाय स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू के साथ कंपेयर कर रहे हैं। और कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन क्या बन गया हमारा, ये बन गया, जिसको हम इंडेक्स करेंगे। आगे की कहानी अब जरा आगे बढ़ते हैं। 2007 अप्रैल में मिस्टर शिवा ने अग्रीमेंट किया है मोहन के साथ और ये एडवांस मनी इन्होंने लिया है 2007, 2014 के पहले लिया है। हाउएवर सेल डीड एग्जीक्यूट नहीं हो पाया, मटेरियलाइज नहीं हो पाया और एडवांस मनी फॉरफिट कर लिया गया। तो यहां पर आपको सेक्शन 51 के अंतर्गत एसडी, एडवांस मनी फॉरफिचर को, जो advance, advance money forfeit amount है उसे कॉस्ट में से रिड्यूस करना पड़ेगा और कॉस्ट आपने 1070 ले लिया है। तो बहुत ही कमाल का कंसेप्ट बन गया। 1070 में अब हमें 1,11,000 माइनस करना पड़ेगा और अब मेरी ये ओरिजिनली, अब मेरे पास ये कॉस्ट बन के आएगी। मैंने कहा था ना कि ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। 959 ये मेरे लिए cost of acquisition, final cost of acquisition बनेगा। आगे देखते हैं 2014 के मई में अगेन अग्रीमेंट एंटर्ड हुआ है और फिर से एडवांस मनी ले लिया है और वो फिर से फॉरफिट कर लिया है, लेकिन चूंकि ये 1 अप्रैल 2014 ऑनवर्ड है इसलिए इसे हम नए नियम के मुताबिक आईएफओएस मानेंगे 1,51,000 और वो असेसमेंट ईयर कौन सा होगा, 14-15 है तो 15-16 होगा।
तो ये एक अलग अध्याय बन गया, इसकी आपको नोटिंग कर देनी है, लेकिन इनकम में ऐड नहीं करना है बिकॉज दो अलग-अलग वर्ष की हम बात कर रहे हैं। अभी हम असेसमेंट ईयर 22-23 निकाल रहे हैं, 22-23 निकाल रहे हैं। अच्छा, इसके बाद मिस्टर शिवा ने कंस्ट्रक्ट किया है फर्स्ट फ्लोर, 3,90,000 कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट है, that will also be considered while calculating capital gain. On November 15 2021 mister Shiva agreement enter करता है। हे भगवान, फिर से अग्रीमेंट एंटर कर रहा है, फिर खाएगा क्या? 1,50,000 एडवांस मनी लिया है थ्रू अकाउंट पे ही चेक। ओहो, नहीं नहीं नहीं, इस बार नहीं खा रहे, इस बार वो एसडीवी कौन से डेट की लेनी है वो डिसाइड हो रही है। तो एसडीवी हमें लेना है नवंबर 15 की। नवंबर 15 की एसडीवी 39 है और फरवरी 22 की एसडीवी 41 है, तो हमें ये 39 एसडीवी लेना है। इस क्वेश्चन में कितना कुछ है, 1 अप्रैल 2001 वाला एसडीवी और मार्केट वैल्यू वाली बात भी है, एसडीवी दो अलग-अलग दिया हुआ है, तो सेक्शन 50 सी में क्या अप्लाई करेंगे वो भी है, सेक्शन 51 भी है और सेक्शन 56 ब्रैकेट टू टेन भी है, और 9 भी है। Advance money forfeiture on और आफ्टर 1 अप्रैल 2014। तो बहुत कुछ है इसमें। तो ये एसडीवी हमें कंसीडर करना है बेटा। अ, 30,50,000 सेल कंसिडरेशन, चलिए हम शुरू कर देते हैं यहाँ से कहानी को बनाना। लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन तो आ ही रहा है, सेल कंसिडरेशन 30,50,000 है और एसडीवी हमारे पास है 39 लाख। मोस्ट प्रोबेबली 39 लाख ही जीतेगा। एक्चुअल के 110% से ज्यादा एसडीवी है, एक्चुअल के 110% से ज्यादा एसडीवी है, तो यही जीतेगा। Minus index cost of acquisition, cost of acquisition हमने अभी फाइनल किया था 959, 959 मल्टीप्लाई 317 डिवाइडेड बाई 100, 3040030 माइनस इंडेक्स कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट। दोस्त इंप्रूवमेंट कितना था, इंप्रूवमेंट कहाँ गया भाई, 3,90,000, ये रहा हमारा इंप्रूवमेंट 390। और ये कब का है, ये है दो हज़ार चौदह पंद्रह, चौदह पंद्रह, दो हज़ार चौदह पंद्रह, दो सौ चालीस, दो सौ चालीस। तो कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट हमारे पास कितना है, 3,90,000 मल्टीप्लाई 317 अपॉन 240।
Five one one sir आपने कॉस्ट ऑफ ट्रांसफर लेस नहीं किया, वो मैं लास्ट में करता हूँ। वैसे आप पहले करना चाहें तो पहले भी कर सकते हैं, दोनों तरीका सही है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। बट याद रहे कि ये वन परसेंट है और ये वन परसेंट किसका होना चाहिए, अभी डिस्कस किया था एक्चुअल सेल कंसिडरेशन का। तो एक्चुअल सेल कंसिडरेशन कितना है, तीस लाख पचास हजार, तो उसका वन परसेंट कितना होगा, तीस हजार पांच सौ। कोई एग्जम्पशन यहां नहीं डील की गई है, तो जस्ट आप एलटीसीजी निकालें और काम को तमाम समझें। उम्मीद करता हूं कि ये चारों वीडियो जो सीक्वेंस में है ये आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होगा। आपके एग्जाम में स्कोरिंग आप अच्छे स्कोर कर पाएँ अगर आपका कैपिटल गेन से क्वेश्चन बनता है तो। उम्मीद करता हूं कि समझ भी आया होगा, रिवीजन भी थोड़ा बहुत तो हुआ होगा प्रैक्टिस के साथ साथ। एक बार दो घंटे लगा के आप खुद से आफ्टर टेन डेज फिफ्टीन डेज ये पूरा वीडियो देखने के बाद, चारों वीडियो सीक्वेंस में देखने के बाद, पंद्रह दिन के बाद आप एक बार जरूर पूरा फिर से कंप्लीट कर लें बिना वीडियो के। उसके बाद फिर आप टेंशन ना लो, उसके बाद तो छोड़ दो। क्वेश्चन आंसर जब आप करते हो तो मैं एक छोटी सी बात आपसे शेयर करना चाहता हूं। जब आप किसी भी सब्जेक्ट का क्वेश्चन आंसर करते हो तो एक चीज तो मैंने आपको सिखाया होगा लास्ट या उसके पहले वीडियो में कि आप पहले क्वेश्चन जरूर सॉल्व करो और फिर देखो आंसर क्या है, वो जरूरी है। एक चीज और समझाना चाहता हूं, जब आप करते हैं आंसर किसी क्वेश्चन का और वो आपको समझ में तो आ गया, सही भी है, बट आपको लग रहा है कि यार ये तो बड़ा ही कॉम्प्लिकेटेड इशू है, कोई ऐसी चीज जो आपको लगता है कि आप फंस सकते हो फ्यूचर में, भूल सकते हो फ्यूचर में, उसे जरूर हाईलाइट कर लिया करो। वो काम आता है बाद में रिवीजन करते समय। आप थियरी का रिवीजन करते हो, न्यूमेरिकल क्वेश्चन आंसर का कैसे रिवीजन करते हो, ऐसे ही करना है कि आपने सॉल्व कर रखा है, बस अब आप क्वेश्चन देखोगे और माइंड में अप्लाई करोगे कि ये इस तरीके से होगा, क्योंकि आपने हाथ से खुद से लगाया है। जो भी हिस्सा कॉम्प्लिकेटेड है जिसको आपने हाईलाइट किया है उसको एक बार दोबारा से देख जाना। ये लास्ट मोमेंट की बात कर रहा हूं जो एग्जाम से पहले हम एक बार देख कर जाते हैं। तो पढ़ते रहिए, स्वस्थ रहिए, अच्छा स्कोर करें, फिर मिलते हैं, बाय।